Hello hello, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है sagar और आज हम लोग डिसाइड कर लेंगे कि सर boards exams में हमें 95 प्लस चाहिए ही चाहिए। अब ऐसा है कि सर सबसे मेजर प्रॉब्लम आज तक ये रहा है कि हम लोग जब भी कोई वीडियो देखना शुरू करते हैं हमें लगता है वीडियो कितने पार्ट्स का होगा, कितना सारा वीडियो देखना होगा, कितना सारा नोट्स बनाना होगा और कितना पढ़ना पड़ेगा। तो मेरे पास आप लोगों के लिए एक सॉलिड सॉल्यूशन है, आप लोग इतना दिमाग लगाओ ही नहीं, एकदम सिंपल बात है। अभी ऐसा है कि मैंने क्या किया, मैंने एक बवाल चीज आप लोगों के लिए डिजाइन किया है और वो है ढेर सारे बुक्स, है ना। बट इसमें से दो आपके लिए हैं और वो है Class 12 का एक तो Economics और एक है दूसरा बिजनेस स्टडीज। तो मैं आज बात करूँगा थोड़ा सा Economics का और बिजनेस स्टडीज का, और फिर आप, अ, वीडियो कंटिन्यू कर सकते हैं वॉच करना। तो ऐसा है कि हमारे ढेर सारे बुक्स लॉन्च हुए हैं, लेकिन सबसे बड़ा pro-, pro-, problem ये होता है कि सर मैं कोई बुक का नाम नहीं लूँगा, but if you go for any reference book it is approximately 500 pages, 600 pages and it becomes a task, a very big task in order to revise everything just before the exam. तो बच्चों का रहता है कि सर क्या केस स्टडी पढ़े, क्या करे, क्या करे, क्या करे, मतलब कंसेप्ट तो बहुत पीछे छूट जाता है, प्रैक्टिस क्या करे, एमसीक्यू क्या करे, इतना टेंशन ही नहीं लेना। तो कंसेप्ट को लेकर, सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट को लेकर एकदम कंसाइज एस बनाया गया है हर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के लिए, हर एक particular level of class 11 12 CA foundation तक के लिए, ताकि आप विद इन 100 पेजेस, ये तो 100 पेज की भी किताब नहीं है, मैं मजाक नहीं कर रहा सर, आप गिन सकते हैं, मतलब सेकंड्स, सेकंड्स लगेंगे आपको ये गिनने में। This is approximately 70 pages, आगे पीछे अगर मैं लूँ ऐसे तो 35 पेज का होगा ये content. Sir this is, that's it, this is your entire business study syllabus, this is your entire economics का syllabus, yes sir, your macro and your ied. तो Class 12 के जो भी boards के बच्चे वीडियो देख रहे हैं, this is it, like this is it, that's it. लेकिन हाँ, ये नोट्स बनाया गया है बहुत शिद्दत के साथ, हर एक टॉपिक के साथ, और ये पूरा का पूरा डिजाइन किया गया आपके Cbse के curriculum के हिसाब से, यानी कि आप फर्स्ट पेज में the first thing that I have given is the Cbse curriculum itself, which means ये जो बुक है ये आपके लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से, लेटेस्ट Syllabus के हिसाब से, लेटेस्ट सब टॉपिक्स के हिसाब से बनाया गया है, इसमें कोई पोर्शन छोड़ा नहीं गया है। बहुत ही कलरफुल, बहुत ही स्वादिष्ट बुक है सर, इसको आप पढ़ेंगे तो आपको मजा आ जाएगा। Everything is in concise and this is definitely a book you can go through the night before your exam. सारे कंसेप्ट इसमें कवर्ड है, कुछ मिसिंग नहीं है। और सबसे बड़ी बात, यूट्यूब पे जो भी वीडियोस आ रहे हैं इसी बुक के रिलेशन में आ रहे हैं, यानी कि ये बुक को हम लोग रिवाइज कर रहे हैं पूरी डिटेल में, और ये सारी वीडियोस, मतलब अगर आप ये बुक परचेज करते हैं जो भी लिंक दिया हुआ है उससे, और बहुत ही थ्रो अवे प्राइस पर है क्योंकि मेहनत बहुत लगा है, कॉस्टिंग भी है, ऐसा बात नहीं है, और तुम लोग नहीं बनाओगे यार पैसे वाले तो कैसे चलेगा, तो <laughs> व्हाटएवर। तो अभी ऐसा है कि सर ये हमारा वीडियो है, ये हमारा बुक है, और जितने भी वीडियोस है अ, हमारे इस पर्टिकुलर बुक्स पर ही बेस्ड रहेंगे, कोई और रेफरेंस बुक से नहीं पढ़ाएँगे। अगर कुछ एक, अ, सम्स हुए या कुछ कंसेप्ट्स हुए, कंसेप्ट तो खैर सब सारे इसमें कवर्ड है, कुछ सम्स हुए, न्यूमेरिकल्स हुए जो बच्चे आकर पूछते हैं सर ये बुक से ये है, वो हम सॉल्व करते हैं सर, और वो हम उसके लिए दूसरे बुक्स का रेफरेंस लेते हैं। That is also helpful to you also. And, uh, this is the book that you will be referring to. This book is available at a very good price, I think so. And, uh, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जाओ इसको परचेज करो और उसी से पढ़ते रहो, है ना। प्लीज इसका पीडीएफ मत मांगना, बहुत मेहनत और बहुत शिद्दत के साथ बनाया गया ये बुक्स, बहुत टाइम लगा, काफी टाइम से मुझे वेट था ये अनाउंस करने का यूट्यूब पर कि हमारे बुक्स आ चुके हैं and all these books are available for sale and you will find the link in the description. अब जाओ, तोड़ दो, एकदम गंद मचा दो और भैया जितना हो पाए उतना मार्क्स ले आओ, ठीक है। Tata bye bye, all the best, जय हिंद।
चलिए सर स्टार्ट करें। तो आज हम लोग का क्या शुरू हो रहा है सर? पूरा पूरा कंप्लीट रिवीजन। चलो अब आएगा मजा। सबको बुक मिल गया? चलो सबको एक बार ताली बजाओ, मेरा पहला बुक है। Thank you guys, thank you so much, my god so much love. <laughs> चलो ठीक है, अब कंटिन्यू करते हैं, अब कंटिन्यू करते हैं हम लोग आज बुक के साथ, ठीक है। तो इसी बुक को हम फॉलो करने वाले हैं obviously, cause this is like the best author ever. And and अपने लोग आज स्टार्ट करेंगे हम लोग रिवीजन Macro Economics से, because ied के साथ स्टार्ट करके हम लोग ऐसे घोर पाप नहीं कर सकते, वरना तुम लोग सब जैसे आए थे वैसे ही जाओगे सोते सोते। तो अपने लोग थोड़ा सा उठते हैं और हम लोग स्टार्ट करते हैं यूनिट नंबर वन के साथ। अच्छा, बहुत लोग का ये भी डाउट आएगा बुक, अ, पढ़ते टाइम कि सर ये कौन सा चैप्टर वाइज है, मतलब संदीप गर्ग के हिसाब से पढ़े कि ओरी के हिसाब से पढ़े। सर ये एनसीईआरटी का चैप्टर वाइज है, right. So if you just look at the first three pages, what I have attached is your Cbse का बुक का syllabus, right. So this is NCERT बोलो चाहे Cbse का जो curriculum है, it is given here, okay. And I have also given the marks distribution which has been provided by Cbse board only, so no credits there. But twenty marks का प्रोजेक्ट में ट्वेंटी मार्क्स स्कोर करना ये आपका डिफिकल्टी है, एट्टी में एट्टी दिलाना वो मेरा है। अब बाकी आप देख सकते हैं फोर्टी मार्क्स का हमारे पास Macro Economics है और फोर्टी मार्क्स का हमारे पास ied है। अभी रिवीजन शुरू कर रहे हैं तो ऐसा शुरू करेंगे, भगवान करे ये हमारा लास्ट ही रिवीजन हो, ठीक है, कि भाई आज शुरू कर रहे हैं तो हम लोग को ऐसा देखना है कि ये रिवीजन चलते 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 boards आ जाएगा, क्योंकि उतना भी टाइम नहीं है। अब नवंबर चल रहा है, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में boards, अरे अंदर से फीलिंग आएगा धीरे से, ठीक है। टू मंथ्स लेफ्ट, ऐसा सोचो, टू एंड हाफ ले लो, चलो। तो two and half months means how many days? Seventy five, seventy five days are left to your board exam. Remember the first day you chose commerce, ticked on the exam कि नहीं हम लोग कॉमर्स लेके पढ़ेंगे, वहां से पांच सौ दिन खत्म हो चुका है, ठीक है। थ्री सिक्सटी फाइव चला गया पहला, उसके बाद और डेढ़ सौ दो सौ चला गया। अब सिर्फ और सिर्फ, अब सोचो सिर्फ सेवेंटी फाइव डेज, डबल डिजिट्स में आ गए, सिर्फ सेवेंटी फाइव डेज बाकी है, हाफ सेंचुरी से थोड़ा ऊपर। जल्दी बैठो, ये लो, मुबारक हो। तुम ताली नहीं बजाई ना, बाद में पोस्ट रिकॉर्डिंग में तुम ऐसे ताली, तुम्हारा ताली को डालेंगे, ठीक है। तो अच्छा सुनो, तुम्हारा बुक का जो कवर है ना, I think it's a little, uh, अभी अभी लगा है, तो don't play with the cover, cover अलग हो जाएगा, अभी अभी एकदम फ्रेश बाइंडिंग हो गया है, तो दो पेज आगे से खोलना, ठीक है, just hold two pages and open.
कूल हो गया। चलो अब अपने लोग स्टार्ट करते हैं। Macro economics is how many marks, बोलो बोलो। 40। और ied कितना है? 40। इसमें कोई ओवरलैपिंग नहीं हो सकता। इट इज नॉट पॉसिबल कि Macro Economics में सर 45 आ गया, उसमें 35 आ गया, that is not possible. Clear है? आप लोगों को जो अपना बोर्ड का पेपर मिलेगा, सेक्शन ए और सेक्शन बी क्लियरली अलग रहेगा, राइट? तो it is up to you to start either ied first और macro. Like a normal sane person, I will highly request you to start with which topic? बिल्कुल Macro के साथ स्टार्ट करेंगे, क्योंकि Macro में जब लिखते हैं हम लोग को पता है कितना लिखना है, कितना पॉइंट्स लिखना है, हम लोग को पता रहता है। लेकिन ied में हम लोग कुछ भी करते हैं, हिस्ट्री लिखने लगते हैं, तो क्या होता है, हिस्ट्री अगर पहले लिखोगे तो बाद में ज्योग्राफी बिगड़ जाएगा। तो हम लोग इसीलिए पहले ज्योग्राफी ठीक करेंगे, फिर हिस्ट्री संभालेंगे। क्लियर है? क्योंकि उसमें आप अनलिमिटेड लिखना शुरू कर देते हो। क्लियर है? So don't go for ied first, always go for macro first, then ied में अपने आप टाइम मैनेजमेंट हो जाएगा। ठीक है? अच्छा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अलग-अलग यूनिट दिए, जैसे पार्ट ए में यूनिट्स मिला आपको, ठीक है, बुक खोलिए दीदी। तो यूनिट 1 से लेकर यूनिट 7 तक, यूनिट 8 होगा एक्चुअली, हाँ यूनिट 8 तक हमारा Syllabus है। तो this entire book has been designed from unit 1 to unit 8, clear है? और ये सारा टॉपिक उसमें कवर किया गया, जितना भी टॉपिक आपको यहाँ दिख रहा है वो कवर किया गया। एंड ऑब्वियस सब बात है, बहुत सारे टॉपिक्स छोड़े भी गए हैं। There are 3-4 topics which I found in Sandeep Garg to be in Power Booster, ठीक है, तो वो भी डाल दिए गए हैं जो आप, जो Cbse बोला है हमें रहेगा। बोलो क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पर जैसे मैंने देखा था, I, I, I am just giving an example, यहाँ पर मैंने देखा था बैलेंस ऑफ पेमेंट्स में, हाँ जी, ये आप लोग एक टॉपिक देख रहे हो, merits and demerits of fixed, ये, ये आप लोगों के संदीप गर्ग में आपको नहीं मिलेगा, लेकिन पावर बूस्टर में जाएँगे तो वो मिलेगा। लेकिन एक बात बताइए, हम लोग तो ये Cbse का curriculum फॉलो कर रहे हैं, तो Cbse तो रेफरेंस बुक्स है ना जो हम लोग फॉलो कर रहे हैं, है तो एनसीईआरटी सब कुछ, तो एनसीईआरटी में भी ये टॉपिक दिया हुआ है, विच मींस हमारे नोट्स में भी ये टॉपिक इंक्लूडेड है। क्लियर है? सो ये नोट्स के बाहर कुछ नहीं आ सकता। ऑल इन ऑल बोलने का मतलब ये है, but these notes don't complete the full answers. समझ में आ गया? जैसे यहाँ पर आंसर दिया हुआ है, लेकिन इसका मतलब क्या है तो उसको तो समझना पड़ेगा ना, तो उसके लिए पूरा साइड, लेफ्ट साइड जो है आप लोगों का बुक का पूरा खाली है और पूरे लेफ्ट साइड में पूरा नोट्स ही नोट्स है, ठीक है, और वहाँ पर हम लोग सारा का सारा एक्सप्लेनेशन लिखेंगे। बोलो डन? चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज फर्स्ट टाइम फर्स्ट यूनिट के साथ। आ जाइए सर यूनिट 1 का इंडेक्स पे, और how are we going to study और how are we going to aim for 80, ठीक है। अब हम ऐसे पूरा जिंदगी तुम लोग को लेकर डिमोटिवेटेड रहा, ठीक है, बट अब वो टाइम आ चुका है कि मुझे झूठ बोलना है, यानी कि आप लोगों को बहुत ज्यादा मोटिवेट करना है, ठीक है। अब जो भी मानो, लेकिन अपने लोग को थोड़ा तो स्ट्रेंथ चाहिए मेंटल और इमोशनल कि भाई ठीक है अपने लोग कर सकते हैं, ठीक है। अगर यही सोच के चलेंगे होगा ही नहीं अपने से तो होगा ही नहीं। क्लियर है? जो आप चाहेंगे वही होगा, वही मैनिफेस्ट होगा। समझ-, समझे पास हो गए, समझे 90% आ रहा है तो आ रहा है। क्लियर है? आप बोल रहे हैं ऐसे मेंटल कनेक्शन है, ठीक है, चेकर का आपके साथ, अब ऐसा समझ जाइए। अब शुरू कर रहे हैं part A introductory macro economics के साथ। यूनिट 1 क्या लिखा हुआ है बोलो topic, national income and related aggregate. हमेशा हम लोग का बचपन से क्या डिस्प्यूट था, सर संदीप गर्ग में 4 चैप्टर है, सर वीके ओरी में 3 चैप्टर है, यही सब करते रह जाते थे हम लोग बैठे बैठे। तो अब ये डिस्प्यूट खत्म, हमने इसको कंबाइन कर दिया सिर्फ एक यूनिट।
ठीक है। अब ये एक यूनिट में हर एक यूनिट के पहले you will find an index. Now this index contains all the topics एकदम यूनिटरी मेथड से कहां पर क्या लोकेटेड है, ठीक है, पेज नंबर के हिसाब से। सो प्लीज आप लोग स्विच करिए इस इंडेक्स पे, और यहां पर इस इंडेक्स में मैं आपको टिक कराऊंगा जिसको हम लोग बोलते हैं एलडीआर। एलडीआर का मतलब होता है last day revision, because you cannot expect you can go through this entire book and each and every concept just on the night of the exam. समझ आ गया? On the eve of independence आपका ईव ऑफ इंडिपेंडेंस हो जाएगा। तो हम ऐसा चाहेंगे कि on the eve of the exam you will only go through LDR. LDR बोले तो ये इंडेक्स देखेंगे, इस इंडेक्स में फॉर एग्जांपल 28 टॉपिक्स दिख रहा है आप लोगों को फर्स्ट चैप्टर में, तो ये 28 टॉपिक्स में से मैं आपको मार्क करा दूंगा 12 या 15 टॉपिक्स कि भैया ये तो देख के जाना है। समझ आ गया? अब वो तो बेयर मिनिमम करना है, अगर वो हो गया तो बाकी सारा टॉपिक भी हम लोग पढ़ लेंगे। बोलो क्लियर है? चलो, तो ये हमारे पास देखिए 28 टॉपिक्स है, एक एक करके एकदम फटाफट फटाफट कंप्लीट करेंगे। स्टार्ट करें, चलिए स्विच करिए पेज नंबर 1.1 में। कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं, कौन सा यूनिट पढ़ रहे हैं? National income. क्लियर है? चलो स्टार्ट करेंगे। हम बोलता रहेगा, हम ही जवाब देता रहेगा तो मजा नहीं आएगा, तुम लोग भी पार्टिसिपेट करो, ठीक है, लगेगा फिर ऐसे स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप है। चलो स्टार्ट करता हूं मैं। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे 1.1 से। आप लोग देख सकते हैं पहला डेफिनेशन क्या दिया है, what is Macro Economics. अब यहीं पर तो आप लोगों को तोड़ हो जाता है, बताओ तो what is Macro Economics? Problem, problem बोल सकता है, प्रॉब्लम बस। तो मतलब जीरो आउट ऑफ जीरो मिलना क्या 100% होता है? नहीं ना। तो आप बताइए what is Macro Economics? Macro Economics is the economics और study of aggregates in the economy. ठीक है, एकदम शॉर्ट भी नहीं लिख सकते, एकदम लॉन्ग भी नहीं लिख सकते एग्जाम में। लॉन्ग लिखने का मन करे तो लिख दो, लेकिन टाइम होना चाहिए। क्लियर है? बड़ा आंसर से भागना मत। हम लोग होते हैं सर इतना बड़ा आंसर लिखना पड़ेगा क्या? अरे लिखते जाओ ना, फ्लो फ्लो में तो आंसर बन ही जाता है। क्लैरिटी में ऐसे लिखते कि नहीं लिखते? जब आप ऐसे दिल से लिखना शुरू करते हैं तो वर्ड्स भूल जाते हैं कि नहीं? फिर बाद में you are like अरे कितना वर्ड्स हो गया। तो जब आप कोई चीज मन से लिखेंगे ना, आपको वर्ड लिमिट नहीं नजर आएगा। क्लियर हो गया? लेकिन ये सोच के लिखेंगे कि भैया बस भरा भरा लगना चाहिए, तो मार्क्स उतना नहीं उठेगा। क्लियर है? मन से लिखेंगे। तो what is Macro Economics? Class 11 में याद है आप लोगों को हम लोग पढ़े थे माइक्रो Economics. तो sir micro Economics, आई फोन हटाओ, माइक्रो Economics का मतलब क्या होता है सर? सर माइक्रो का मतलब होता है, माइक्रो का मतलब होता है स्टडी ऑफ इंडिविजुअल्स। हम लोग क्या कर रहे हैं अभी? रिवीजन, ठीक है, तो अच्छे से फोकस करना, ठीक है, याद रखना रिवीजन का रिवीजन करना पड़ा तो फिर boards काटो मत, 2025 रहने दो। चलो, तो अपने लोग आते हैं माइक्रो Economics. क्लास 11 में क्या पढ़े थे? माइक्रो। माइक्रो का मतलब क्या था? स्टडी ऑफ इंडिविजुअल। इंडिविजुअल मतलब एक, इंडिविजुअल का मतलब एक आदमी के बारे में। मतलब फॉर एग्जांपल ये कितना डिमांड करेगी, इसका कंपनी कितना सप्लाई करेगा, किसी एक चीज को अगर हम लोग पढ़े, एक प्रोडक्ट को पढ़े, तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे? माइक्रो। बट राइट now We are studying macro economics, which basically means हम लोगों का सारा इकोनॉमी का गुड्स एंड सर्विसेज को एनवेलप कर लेगा और जितने लोग हैं पूरा पॉपुलेशन को ले लेगा। क्लियर है? तो सोचो कितना बड़ा फिगर्स में डील कर रहे हैं हम लोग, समझ आ गया? इसको हम लोग कौन सा Economics बोलेगा? Macro Economics. एक बार फटाफट डेफिनेशन एक बार गो थ्रू करते हैं जल्दी जल्दी। Macro economics refers to the aggregates at the level of the economy as a whole. It is the sum total of sectors in the economy. बोलो तो कितना सेक्टर होता है? फोर सेक्टर। फटाफट एक बार रिपीट करो, कौन कौन सा? Household, firm, government, foreign sector. Clear हो गया? Household, firm, government, foreign, ऐसे याद रखना। टू सेक्टर में क्या क्या आएगा? गवर्नमेंट और, सॉरी, हाउस होल्ड और फर्म, और उसके ऊपर आएगा गवर्नमेंट, थर्ड थ्री सेक्टर में और फोर्थ में। ठीक है, चलिए अब यहां पर हम लोग नोटिस करते हैं पॉइंट नंबर 1.2 पे आते हैं। ठीक है, पॉइंट नंबर 1.1 not that important but you should know. Next आते हैं बेसिक कंसेप्ट्स। हम लोग का सबसे पहले गुड्स कौन सा वैरायटी दिया हुआ है? कंजम्पशन गुड्स। क्लियर है? अच्छा एक बात बताइए, मैं एकदम सिंपल बता रहा हूं आपको, ठीक है, आराम से सोचेंगे। देखो 2-3 मिनट एग्जाम, देखो एग्जाम में यही होता है, समझ में नहीं आता है। ठीक है, मार्केट में गए, चीनी खरीदे, मार्केट में गए चीनी, चीनी मतलब शुगर, यू परचेज शुगर। अभी शुगर आप परचेज किया अपने पर्सनल यूज के लिए, समझ में आ गया? घर जाएंगे, चाय बनाएंगे, चाय में डालेंगे ये चीनी। क्लियर है? कंजम्पशन गुड्स बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? बोल सकते हैं। क्लियर है? मैंने चीनी खरीदा और मैं, मेरा अपना एक कैफे है और कैफे में मैं, मैं, मैं गया और जितने भी कस्टमर्स आते हैं जो लोग कैपुचिनो ऑर्डर करते हैं उनको मैं चीनी डाल के उसमें सर्व करके देता हूं। अभी ये कंजम्पशन गुड्स है क्या? आप लोग कंफ्यूज हो रहे हो और यही होगा आपके साथ एग्जाम में। मजा आ गया तुम लोग का चेहरा देख के। आंसर तुम लोग का ऐसे है क्योंकि ऐसे भी नहीं हो रहा, ऐसे भी नहीं हो रहा है। आने का लगेगा मजा। बायां साइड है आप लोग का खाली, ऊपर हेडिंग लिखिए गुड्स, ऊपर हेडिंग लिखिए गुड्स। गुड्स में इस तरीके से हम लोग करेंगे consumption goods, capital goods, intermediate goods, final goods. Question ये नहीं है, क्वेश्चन है कंजम्पशन है कि नहीं है। है, अभी लिखो, पढ़ाते हैं। देखो यार कंसेप्ट समझना है, ठीक है, हमें फर्क नहीं पड़ता कितना भी टफ हो, हमें जानना है। हाँ, नहीं तो हमारे ईगो पे लग जाएगा, हमको आता क्यों नहीं है। समझ आ गया? चार लोग बात कर रहे हैं, हम पांचवा बैठे हैं वहां पर। I should not be the odd one out, I have to know what they are talking about. Clear है?
जिंदगी में कोई हम लोग को स्टूपिड या डम बोलता है कैसा लगता है? एकदम जोर से गुस्सा आता है, मन करता है एकदम क्या ही करें उसके साथ, बस वो चीज नहीं होना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। बन गया? ओके, वेरी गुड। अब फोकस करिए वापस स्क्रीन पर। Goods, what do you mean by goods? चलो ठीक है, I am going to take a very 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 easy example and I am going to just bore the hell out of you. At this point that you will start to answer yourself. I am going to take this phone. ठीक है, फोन लिया, मोबाइल फोन सबके पास है, सबके जेब में। अगर आप एक मोबाइल लेते हो, आप मेरे को एकदम आराम से बताइए, खुल के बताइए, सोच के बताइए, क्या मोबाइल कंजम्पशन पर्पसेस के लिए होता है? कंजम्पशन का मतलब खाना होता है क्या? हर चीज खाएगा क्या? आप आराम से सोचिए, आप एक शर्ट खरीदे, आपका कंजम्पशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है ना। इसका मतलब क्या आपका शरीर खा रहा है इस शर्ट को? नहीं ना। कंजम्पशन का मतलब खाना नहीं होता, कंजम्पशन का मतलब यूजिंग it, कंजम्पशन का मतलब use. Okay, now tell me, is this phone going to be consumed by someone ultimately? Yes और नो? सोचो आराम से। आईफोन का फैक्ट्री में जब फोन बन रहा है, ये फोन अल्टीमेटली कोई इसको यूज करेगा कि नहीं करेगा? और अल्टीमेटली उसको अपने पर्पस के लिए यूज करना पड़ेगा ना। आप बोलेंगे सर बिजनेस के लिए यूज किया तो अरे भांड में गया बिजनेस, अब पर्पस तो पर्पस है ना। इसको मैं चलाऊँगा, इसको मैं यूज करूँगा, इतना यूज करूँगा कि एक दिन ये खराब हो जाएगा। दैट इज द गोल, है कि नहीं है? लैपटॉप खरीदे, क्या लैपटॉप क्या हर साल ऐसे ऐसे बदलते हैं हम लोग? अरे कुछ खराब होगा तब ना, नहीं तो अपने पर्पस के लिए यूज करते हैं। तो जब फैक्ट्री में एक लैपटॉप बनता है, don't they know it is for someone? हो रहा है कि नहीं हो रहा है? थोड़ा क्लियर? ओके, फॉर एग्जाम्पल एक टी शर्ट है, फैक्ट्री में बना ये टी शर्ट, क्लियर है? अब ये शर्ट या टी शर्ट जब भी बन रहा है, मैन्युफैक्चर हो रहा है, अल्टीमेटली एक आदमी के पास जाएगा कंजम्पशन के लिए, करेक्ट है कि नहीं है? Most of the goods in the economy which we buy are what? बोलो कौन सा goods? Okay sir, but there are a few varieties of goods which can not be meant for one person. हो ही नहीं सकता कि एक आदमी अपना पर्पस के लिए उसको कंज्यूम करे। चिप्स कंजम्पशन गुड्स है कि नहीं है? लेकिन चिप्स बनाने वाला machine, not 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 air fryer and all, no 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 no, वो बड़ा सा मशीन जो लेज का फैक्ट्री में लगा हुआ है, वो आपको लगता है कंजम्पशन गुड है? I am talking about the machine itself. Do you think the machine is being has an end goal of staying at somebody's house or getting consumed by one person? The purpose of that good or that machine is to spur out consumption goods. लेकिन वो मशीन थोड़ी खप जा रहा है। बात को समझने का कोशिश करिए। वो मशीन का यूज, यूज नहीं कहलाता। वो मशीन एक ऐसा कैपिटल एसेट है जिसके मदद से हम लोग क्या बनाने वाले हैं? कंजम्पशन गुड्स। लेकिन कोई भी कंजम्पशन गुड्स से आप कंजम्पशन गुड्स नहीं बना सकते, सही है? अब आप बोलोगे सर आप चीनी खरीद के कॉफी तो बना सकते हो, तो सर कंजम्पशन गुड से कंजम्पशन गुड बनाया ना? नहीं, मैंने, आप बात को समझिए, I did not use that particular good in order to create an extra good, I use that good itself. अगर मैं चीनी लेकर कॉफी में डाला तो वो चीनी बेचारा खुद ही घुस गया उसमें। लेकिन अगर आप लेज का फैक्ट्री में जाओगे तो वो मशीन क्या खुद घुस जाता है आपके पैकेट में? नहीं ना, उसमें एक ही चीज घुसता है, हवा, क्योंकि हम लोग हवा खरीदते हैं, चिप्स फ्री मिलता है। सोचिए इस बारे में। तो आप ये सोच, did you understand what I am getting at? When you buy something for yourself, no matter how you use it or whatever you use it for, it will convert itself and it will get used in the process. Am I making myself clear? And capital good mein, it is not meant to be used or diminish. It will always exist and it will help you to create more units of consumption goods. बोलो थोड़ा सेंस बना, सही है? ठीक है, मैं, मैं बस एक एग्जांपल लेता हूं, दो तीन एग्जांपल लेता हूं। एग्जैक्टली, कंजम्पशन गुड में वो एंड में खत्म ही हो जाएगा, उसका लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाएगा, लेकिन कैपिटल गुड में गो ऑन फॉरएवर, जब तक हाँ तकनीकी वजह से वो कभी रिपेयर ना हो पाए। समझ में आ गया? गाड़ी है, हमारा चॉइस होता है कि गाड़ी को फेंक दो, समझ आ रहा है? हमारा चॉइस होता है ये मशीन पुराना हो गया फेंक दो। अगर आप चाहो और उसका पार्ट्स मिल जाए तो हम क्यों फेंकें? बोलो गलत बोल रहे हैं। आप सोचिए, अभी मैंने आपको ये बुक दिया, अब आप बताओ ये बुक कंजम्पशन गुड है कि कैपिटल गुड है? कंजम्पशन गुड। लेकिन ये बुक जिस प्रिंटर से निकला वो कैपिटल गुड है। अब आप बोलोगे सर आपने तो प्रिंटर कंजम्पशन के लिए लिया, नहीं, मैं उस प्रिंटर में पेपर डाल रहा हूं अपने कंजम्पशन के लिए, क्योंकि वो पेपर खुद अपना जान दे दे रहा है प्रिंट आउट के टाइम पे। अभी क्लियर हो रहा है? उसमें जो इंक डाल रहा हूं वो यूज हो जा रहा है, that is getting consumed. Is the printer getting consumed? Are you feeling a part of printer attached to it? No ना, because the printer is there intact. What you are, what you are seeing is colours, ink, paper, that's it. Make sense? तो कंजम्पशन गुड लास्ट में क्या हो जाएगा? कंज्यूम। लेकिन कैपिटल गुड लास्ट में कंज्यूम नहीं होगा। कैपिटल गुड आपको बना के क्या देगा? कंजम्पशन गुड। बोलो क्लियर है? Easy easy, very good. तो कंजम्पशन गुड और कैपिटल गुड में, अब या कंजम्पशन गुड थोड़ा क्लियर हुआ? ओके, तो मैं यहां लिख रहा हूं, आप लोग आप भी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिखना है। तो मैं यहां लिख रहा हूं फोन, मैं यहां लिख रहा हूं phone. I am going to use the stupidest example, ठीक है, आप लोग अभी मत लिखना, बाद में छापना। मैं क्या लिखा? फोन को आप बताओ कंजम्पशन गुड बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? बोलेंगे। फोन को कैपिटल गुड बोलेंगे क्या? नहीं। लेकिन फोन बनाने वाले उस मशीन को कैपिटल गुड बोलेंगे। तो यहां पे हम लोग लिख सकते हैं machine, machines used to make phone, चलेगा?
इसको हम लोग क्या बोलेगा? कैपिटल गुड चलेगा? तो इसका फोन से डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं है। कैपिटल गुड कंजम्पशन गुड बनाएगा। डन, ओके, इतना क्लियर है। अब मैं फालतू फालतू एग्जांपल लेना शुरू कर रहा हूँ and I want correct answers. Okay, ऊपर पंखा लगा है, कैपिटल गुड की कंजम्पशन गुड, कंजम्पशन गुड। हम लोग स्पेक्स पहनते हैं, कैपिटल गुड की कंजम्पशन गुड। अगर हम लोग लैपटॉप खरीदे, अटके क्यों, सोचे क्या, लैपटॉप खरीदे तो क्या होगा? कंजम्पशन गुड्स। घर पे एक तो पीसी खरीद लिए, मैंने एक आईपैड खरीदा बिजनेस करने के लिए, आपको पढ़ाने के लिए, फिर भी कंजम्पशन गुड, वेरी गुड। ये टीवी है, लेकिन मैं तो उसको अपना पर्सनल पर्पस के लिए यूज नहीं कर रहा, मैं ये तो यूज कर रहा हूँ पढ़ाने के लिए, पैसा बनाने के लिए, तो फिर भी कंजम्पशन गुड। अभी क्लियर हो रहा है, because this TV is not giving me a consumption good, that is why it is not a capital good, it itself is getting used. Make sense? पंखा किसी और को नहीं घुमा रहा, बेचारा खुद घूम रहा है। समझ में आ गया आपको? बोलो क्लियर हो रहा है सब कुछ? ठीक है। और अगर फैक्ट्री में चले जाएँ और फैक्ट्री का कोई भी प्लांट एंड मशीनरी लेंगे तो वो क्या बन जाएगा? कैपिटल गुड। क्लियर है? एक सेकेंड, अगर मैं एक बिल्डिंग परचेज किया खुद उसमें रहने के लिए, कौन सा गुड? अगर मैं एक बिल्डिंग परचेज किया उसमें बुक्स प्रिंटिंग का एक तो नया बिजनेस खोलने के लिए, बिल्डिंग खरीदना इज कैपिटल गुड। हम्म, हाँ, अब, अब, अब कहाँ पे आप लोगों का मा-, मार खा रहा है लॉजिक? आप लोग जो डिस्कशन करना चाह रहे हैं, आप you are trying to tell me, all of you are बोल सकते हैं वो, हाँ वो भी ठीक बोल रही है, उस हिसाब से तो फोन भी रहेगा, मैंने खरीदा फोन तो रहेगा। Building does not get eliminated in the process of you using it. नहीं, don't relate it with accounts, because economics में इंप्लिसिट कॉस्ट का कंसेप्ट भी आता है और वो कॉस्ट का कंसेप्ट हम लोग अकाउंट्स में नहीं लेते, तो इसीलिए बहुत सारा चीजें जो अकाउंट्स में जायज है यहाँ पे जायज नहीं है। ठीक है, डेप्रिसिएशन वाला कंसेप्ट मत घुसाओ। लेकिन फिक्स्ड एसेट्स कहीं ना कहीं बिल्डिंग, लैंड, शेड, फैक्ट्री, ये सारा कैपिटल गुड्स में आता है। सबका सब कंजम्पशन है। अगर प्रोडक्शन के लिए यूज किए तो ठीक है, बहुत अच्छा। अच्छा, तंग मत आओ, तंग मत आओ, कंफ्यूजन हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, तंग नहीं आना। देखो भाई, ultimately the correct answer is building is a consumption good. अल्टी नॉर्मल कोई भी बिल्डिंग, फैक्ट्री भी खोल लो तो उसका बिल्डिंग भी कंजम्पशन गुड ही रहेगा। बिल्डिंग निकल, भाई एग्जैक्टली बिल्डिंग निकल के नहीं आ रहा तो सर अब इसको मैं कैसे तो समझाऊं, डिस्प्यूटेबल है ये पॉइंट, बट आप ऐसा सोचो कि Building does get eroded away in the process. Now let's talk about this building. When you get up the stairs, you feel like it might fall, and it does fall. So sometimes I walk like this with iPad <laughs> over my head, but that depends. So does the building get used? Answer is yes. और उसमें कभी-कभी रिपेयर और मेंटेनेंस भी कराना पड़ता है टू कीप it right. समझ आ रहा है? हाँ ठीक है, नहीं नहीं ठीक है, मेरे पास एक लास्ट ब्रेक इवन पॉइंट है तुम्हारी। For machine to derive its benefit, it requires more things to be attached to it. Building in itself is the benefit. Machine में तुम कोई ना कोई एक्सटर्नल एलिमेंट डालोगे जिसके वजह से तुमको कंजम्पशन गुड्स प्राप्त होगा। अगर मेरे को एक प्रिंटर मिलता है तो तुमको उसमें पेपर डालना पड़ता है, इंक डालना पड़ता है, कोई भी मशीनरी लेते हो उसमें फ्यूल डालना पड़ता है, इलेक्ट्रिसिटी डालना पड़ता है। लेकिन building as its own structure it works. It is not some, देखो कोई भी चीज को कंजम्पशन गुड क्वालिफाई करने के लिए it should be independent and of use in its own. How do you say restaurant? Building बोलो। How do you describe a restaurant? You have to tell the things, right? Car consumption good है, फ्यूल डालते हैं ना, फ्यूल कंजम्पशन गुड्स में जाएगा, कार कैपिटल गुड्स में जाएगा। ओ कार कंजम्पशन गुड्स में जाएगा, sorry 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 sorry, ये मेरे को कंफ्यूज कर दी, रुको। हाँ हाँ कंजम्पशन है, कंजम्पशन, बिल्डिंग is consumption. देखो एक दो, अरे यार तुम लोग तो पीछे पड़ गया मेरे। I can, I can sort it out, I can sort it out. Let's talk about a car if you are confused. गाड़ी अपने आप में कंजम्पशन क्यों है पता है? ठीक है यार, हम रितु वाला पॉइंट ले लेते हैं। It attracts depreciation. Happy, this will work, I, I hope it works. ठीक है, अब तुम लोग अपना माइंड में सोचो, जो चीज डेप्रिसिएशन अट्रैक्ट कर रहा है उसको कंजम्पशन में डालना चाह रहे हैं हम लोग। मशीनरी, लेकिन machinery itself is not getting used in the process and that is the only differentiating factor why it is a capital good. तो हम ये पॉइंट बहुत पहले बोला, सब उड़ गया, सब उड़ गया इस पॉइंट से। भाई तुमको कैपिटल गुड क्वालिफाई करने के लिए ऐसा भी हो सकता है वो कैपिटल गुड में कंजम्पशन गुड्स के सारे के सारे क्वालिटीज हो, लेकिन जब तक वो खुद एक कंजम्पशन गुड बना के नहीं देता तब तक वो खुद कंजम्पशन गुड ही रहता है। एक बिल्डिंग तुमको बिल्डिंग बना के नहीं देगा, समझ आ रहा है? एक बिल्डिंग खुद तुमको क्या बेनिफिट प्रोवाइड कर रहा है? ए बेटी, ऐसे तो सारा एसेट अपने को कुछ ना कुछ बेनिफिट प्रोवाइड कर रहा है। क्या बिल्डिंग मेरे को एक कंजम्पशन गुड दे रहा है?
Consumption good, consumption good. क्यों? ओ, ओ डैम, टेक्निकली कैपिटल होना चाहिए, फिर कैपिटल में डाल सकते हो। हम ट्राई बहुत किया लेकिन तुम लोग मर्ज कर दिया, हम तो डिफरेंस पर ही था, तुम लोग उसको सिमिलैरिटी में कन्वर्ट कर दिया। I think it would be easier to teach the similarity between them now. भाई डेफिनेशन तो दिया होगा ना Economics का बुक में, चलिए डेफिनेशन पढ़िए। कंजम्पशन गुड्स में क्या लिखा हुआ है? It refers to those goods which are meant for final consumption. हम पढ़ा रहे हैं अभी कंजम्पशन और कैपिटल, आप चले गए दूसरा टॉपिक में। फाइनल गुड्स अलग चीज होता है, फाइनल कंजम्पशन अलग चीज होता है, ठीक है? तो फाइनल कंजम्पशन पर बस टिक करिए प्लीज माते, एक मिनट, मेरे को पहले ही कंफ्यूज कर दोगे तो फिर मेरे को क्या फायदा मेरा। These comprise of durable, semi durable, non durable goods. Non durable का मतलब पेरिशेबल भी होता है, गुड्स एंड सर्विसेज। ये सारा किसमें जा रहा है? कंजम्पशन में। और कैपिटल में अगर आए, देखो मैंने ये पॉइंट्स लिख दिया इतना सारा, अब देखते हैं एक एक कर करके कि sagar महाराज जी क्या लिखे हैं। पहला, it is used for productive purpose. अब वही तो बात है ना, तुम लोग एक पॉइंट पढ़ के बस एंटीना सर काम कर रहे हैं। और पढ़िए, life span of multiple years है, इसका मतलब डेप्रिसिएशन तो लगेगा ही लगेगा। सबसे important point, does not get absorbed in production, मतलब आपका जो आउटपुट आपको मिलता है उसमें उस पर्टिकुलर मशीनरी का कोई पार्ट नहीं आता। Here you get the laptop, you don't get the machine which comes with the laptop or which makes the laptop. Next, requires maintenance and has derived demand. Derived demand का मतलब क्या होता है? डिराइव्ड, मेरे को पता है, तुमको मालूम है, बोलेगी कि नहीं बोलेगी? डिराइव्ड डिमांड का मतलब होता है, I just give you one example. Derived demand का मतलब, करेक्ट, इसका मतलब अगर क्लोथ्स का डिमांड है तो क्लोथ्स बनाने वाले मशीन का भी डिमांड हो जाएगा। तो people don't demand, people don't want Ambani to buy a machine, people want a product from Ambani. It is up to Ambani if he wants to buy the machine to make it और नॉट. क्लियर हो गया? आप बोले सर बुक दे दो, तो हमने बुक बनाया। अब बुक बनाने के लिए जो मशीन लगा वो तो मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो उस मशीन का डिराइव्ड डिमांड है, डायरेक्ट डिमांड नहीं है। डायरेक्ट डिमांड इस बुक का है। अब समझ आ गया? तो अब यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंसेस है, ठीक है। अब इस बार हम लोग एक, एक खाली बस हम तुम लोग को एक प्रोडक्ट तुम लोग मिलजुल के डिसाइड करो, उस एक प्रोडक्ट को हम लोग डिस्प्यूट रेज करेंगे। बोलो कोई अब डाउट है तो। Furniture, furniture is definitely consumption because it is meant for, it is meant for final consumption.
एक चीज बोलो, क्या चीज बोल रहे हो? वुड, भाई that is a very vague item, तो रॉ मटेरियल हो गया टेक्निकली, मतलब it is meant for final consumption, but अगर if you put it into a machine which manufactures that, हथौड़ा भी तो लगता है ना मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, तो हथौड़ा को या तो कंजम्पशन मान लो या तो उसको आप, अ, कैपिटल मान लो। अच्छा, ऐसा कोई स्ट्रिक्ट रूल भी नहीं है कि कोई चीज कंजम्पशन होगा या कैपिटल होगा। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं। आज अगर कोई मशीनरी फैक्ट्री में लगा है, आराम से सोचेंगे, कोई मशीन अगर फैक्ट्री में लगा है जिसके बिना, या उसके ब-, आसपास एक फर्नीचर है जिसके बिना वो स्टेबल नहीं रहेगा, हिलता रहेगा वो मशीन, डोलता रहेगा, तो वो फर्नीचर का setup would be counted as capital good. आपको समझ आ रहा है? डिपेंड करता है। लेकिन एग्जाम में ना आप जितना सोच रहे हैं वैसा कोई कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा, इजी क्वेश्चन, ठीक है। आप इमेजिन करिएगा, would you ever imagine using it for yourself, for your personal use? If yes, it is definitely consumption good. समझ आ गया? लेकिन कोई ऐसा चीज जो आप इमेजिन ही नहीं कर सकते एक अप, अपने काम के लिए, समझ आ गया? या आपको माइंड में ऐसा आ रहा है कि भाई इससे क्या बनेगा, इससे तो कुछ बनेगा नहीं आगे, तो वो किसमें चला जाएगा? Consumption. For example, South City Mall गए हो सब कोई, एक एक बार घूमना हो गया। साउथ सिटी मॉल में ऊपर एसी लगा है छत पे, देखा है? क्या लगता है कितने टन का एसी होगा? तीन चार टन का एसी होगा। हमारे घर पे कितना टन का एसी लगता है? हमारे घर पे एक टन का एसी लगता है। हर एक रूम में तीन, एक एक टन लग गया तो चलो तीन टन का एसी तुम्हारा घर का कैपेसिटी हो गया। एक एसी, वहाँ पर एक एसी का यूनिट दिखा है तुमको कभी? सेंट्रलाइज्ड एसी है तो सर वो होता है अराउंड 500 से 1000 टन का बीच में एक फ्लोर के लिए, which means they must be running around three to four thousand ton का इलेक्ट्रिसिटी पावर। तो तीन से चार हजार टन का एसी लगा है। फीलिंग क्या आ रहा है? कैपिटल गुड का है। कौन सा गुड? कंजम्पशन। सोचिए एक मिनट, आराम से सोचिए भाई, कोई दिक्कत नहीं है। फर्दर प्रोडक्शन के लिए यूज नहीं हो रहा है, इसीलिए तो बोल रहे वो कंजम्पशन गुड है। मेरा आंसर दे के मेरे को एक क्वेश्चन पूछ रही है। पंखा कंजम्पशन गुड है। ये और एक लॉजिक लगाई, बोली पंखा अगर कंजम्पशन गुड है तो एसी भी कंजम्पशन गुड होगा। एकदम सही देसी लॉजिक।
ये बोल रही है वीडियो बनाने में काम आ रहा है आपका टीवी, तो वो भी तो कैपिटल गुड हुआ। हाँ हो गया फिर, एकदम करेक्ट है। Now let's see if all the points are getting checked for this TV और not. It is being used for productive purpose, yes. Next, life span is multiple years, yes. Depreciation is getting charged, yes. Does not get absorbed in production, correct है। वीडियो बनाते टाइम इसका तो कोई एलिमेंट घुस नहीं रहा वीडियो में। Requires maintenance, yes, and it also has derived demand. तो ये मेरे बिजनेस के लिए ये टीवी क्या बन गया? Capital good. अगर ये वीडियो नहीं बनाते तो किसमें घुस जाता ये? Consumption good. तो क्या कोई भी गुड जिसको हम एकदम सही तरीके से क्लासीफाई कर पाए, it can become capital good, and if even one of the points does not match then it will convert itself into, समझ आ गया। अब आपने कोई पॉइंट लिया जिसमें आप देख रहे हो कि वो प्रोडक्शन में एब्जॉर्ब हो जा रहा है, तो आप अब उसको आप कैपिटल गुड्स नहीं बुला सकते, उसको क्या बुलाना पड़ेगा? कंजम्पशन गुड। ठीक है। Usually maximum things that you are going to read are consumption goods, but sometimes depending on the use or the very specific question, it might be capital good. So how do you check whether the question is assuming a capital good or not? You need to remember these points. Discuss करेंगे बाद में, जब हम लोग क्वेश्चन आंसर थोड़ा सॉल्व करेंगे तब हम लोग डिस्कस, ठीक है। अभी मैं क्वेश्चंस के साथ इसमें बर्डन नहीं करना चाहता, बट हाँ कोई भी गुड इमेजिन कर लो, जैसे TV being used for editing videos, ठीक है, that is also a good question. ऐसी इसी तरीके का क्वेश्चन आएगा, सही है। आप सोचिए, अच्छा मैं और एक एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है। बॉलिंग करने गए हो कभी तुम लोग? बॉलिंग करने गए हो? बॉलिंग अगर करने गए हो तो वहाँ पर हम लोगों को जूता पहनाया जाता है और जूता वो लोग देता है, तो वो जूता कंजम्पशन गुड है कि कैपिटल गुड है? सोच के बताना। वो लोग हम लोग को जूता दे रहा है और वो जूता हम लोग पहनते हैं और वो जूता पहन कर ही हम लोग कर सकते हैं बॉलिंग, because उनका फ्लोर खराब हो जाएगा। तो क्वेश्चन आता है वो जो जूता वो लोग दे रहा है वो कंजम्पशन गुड है कि कैपिटल गुड है? अच्छा बोलो, आप क्या बोल रहे हो? आप क्या बोल रहे हो? आप क्या बोल रहे हो? आप कैपिटल क्यों है? It does not, think about it. कितने सारे बॉक्सेस है जो वो चेक नहीं कर रहा, ऐसे खोजोगे तुम दूल्हा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, प्रोडक्टिव पर्पस के लिए यूज हो रहा है वो जूता, yes. Life span multiple years, no. Depreciation, no. जूता पे कौन <laughs> डेप्रिसिएशन चार्ज करने लगा भाई? Next, does not get absorbed in product, it does get absorbed in production, the more people wear it the more फटाहाल हो जाएगा। क्लियर है? Does not get absorbed in production, वॉशिंग मशीन जब चलाते हो तो वॉशिंग मशीन में एब्जॉर्ब क्या होता है? डिटर्जेंट, पानी, ये सब कपड़े। बट कभी ऐसा हुआ है कि वॉशिंग मशीन ही वॉश आउट हो गया? तो what is the meaning of absorbing? वो पर्टिकुलर कैपिटल एसेट ही खप गया। तो वो जूता तो आप जितना यूज करोगे उतना ज्यादा वो जूता वेयर एंड टेयर होगा और खराब हो जाएगा, और उन लोग को जूता रिप्लेस करना पड़ेगा। समझ क्या लग रहा है, एक बार जूता खरीदा लाइफ टाइम चलेगा? नहीं ना, वो तो ऑब्वियसली नया लेना पड़ेगा। नेक्स्ट, और डिराइव डिमांड है। अब derive demand is one of the, this is like more of a feature, not like a check box. ये बस एक बोलने का स्टेटमेंट था तो मैंने बोल दिया, बट याद रखना है। क्लियर है? चलो अब बीच में फिर से हम लोग लेंगे, बहुत टाइम वेस्ट हो गया इस पे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स इंटरमीडिएट गुड्स। ठीक है, अब फिर से अभी भी गुड्स में ही रहेंगे बिल्कुल। अब सबसे फैंसी चीज पता है क्या है? यूजुअली ये दोनों सेम नहीं होता, usually not same, but intermediate और final goods many times they are same, many a times ये सेम होता है। टीवी मैंने क्लासरूम में लगा दिया, क्या बन गया? इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट है कि फाइनल है? हाँ, तो एक बार डेफिनेशन पढ़ते हैं फिर हम लोग देखते हैं। आइए फाइनल, बहुत छोटा एक एक लाइन का डेफिनेशन है। फाइनल गुड का मतलब क्या लिखा हुआ है देखो, it refers to consumption goods plus capital goods and it depends highly on the end use of the buyer. लेकिन दोगलापन सर नीचे भी लिखा हुआ है end use of the buyer, किसमें लिखा हुआ है ये? इंटरमीडिएट गुड्स में। तो इंटरमीडिएट गुड्स भी एंड यूज पे डिपेंड करता है, फाइनल गुड भी एंड यूज पे डिपेंड करता है। ये तो कंक्लूजन है यार, डेफिनेशन पे फोकस करो। फाइनल गुड में बोल रहा है कंजम्पशन और कैपिटल दोनों आएगा। मतलब अभी जो पढ़े, अभी जो हम लोग पढ़े वो दोनों किसमें जाता है? तो टीवी किसमें आएगा? फाइनल गुड। समझा? इंटरमीडिएट हो ही नहीं सकता। Sir what is intermediate good? Intermediate good is not actually a good, it is a stage of producing the final good. अभी फॉर एग्जाम्पल एक जूता बनाने गए, तो जब आप जूता बना रहे होगे, आप लोग को पता है जूता में एक सोल होता है, फिर बीच में वो फोम होता है जिसमें हम लोग पैर रखते हैं, उसके ऊपर जूता का अपर बॉडी होता है, फिर लेस होता है, बहुत सारा पार्ट है। क्या लगता है आप ऐसे प्रिंटर में डालते हो और जूता निकल जाता है? नहीं, सोल अलग बनेगा, फोम अलग बनेगा, बॉडी अलग बनेगा और लेस अलग बनेगा, सब अलग बनेगा, और लास्ट में they will be stitch together and then glued together to make a final product. Correct? Correct है ना? फाइनल गुड कौन सा है? जूता। इंटरमीडिएट गुड में सोल आया, फोम आया, बॉडी आया, लेस आया। आपका लेस फट गया, आपका लेस फट गया, जूता था दस हजार रुपया का। अब खाली लेस के लिए जूता फेंकने में अच्छा लगेगा क्या? तो आप गए उस शोरूम में, Puma, Adidas, Reebok, Woodland, whatever, गए और बोले भैया ये जूता का लेस है क्या? बोला है ना मैडम सर। आप बोले अच्छा कितना का है? बोला टू हंड्रेड रुपीज। बोला बड़ा महँगा लेस है यार। तो आपने बोला वो दुकानदार क्या बोलेगा, जूता भी तो महँगा है, जूता अगर दस हजार का है तो लेस तो दो सौ रुपए का बनता है ना। कलर है बहुत सारा, आप कलर चूज कर सकते हो, साइज भी चूज कर सकते हो लेस का। तो आपने बोला एकदम बड़ा वाला लेस चाहिए, बोला वो भी मिल जाएगा, तो वो बड़ा वाला लेस लेके आ गए दो सौ रुपया में आप, सही है। अब बताइए, that lace don't you think should not have been otherwise manufactured? कौन जूता का कंपनी खोलता है लेस मैन्युफैक्चर करने के लिए? अरे तुम जूता का कंपनी खोला ना तो जूता बना, लेस क्यों बना रहा है? सर वो लेस नहीं बना रहा है, वो जूता ही बना रहा है। जब लेस बन रहा था ना इंटरमीडिएट गुड्स में, स्टेजेस में, वो चार लेस एक्स्ट्रा बना दिया, समझ आ गया? और वो चार लेस को भी वो लोग पैकेट करके बोला भैया किसी को जरूरत पड़ा अगर तो ये वाला लेस बेच देंगे। तो बताइए इंटरमीडिएट गुड को फाइनल बना सकते हैं? इंटरमीडिएट गुड को फाइनल बना सकते हैं? हाँ, मिल गया एक एग्जांपल। क्या लेस को हम लोग उठाकर सीधा फाइनल में बेच दिए, मतलब we suddenly took it out of the production and put it in the showroom, ऐसे ही बिकेगा ये। वर्क इन प्रोग्रेस को ही उठा के बेच दिए, हो ही सकता है। क्लियर हो गया? इजी था, पर्सपेक्टिव नहीं, यूज पे, करेक्ट है। If you are in a restaurant and the wheat is being purchased by the restaurant owner for his kitchen to serve the people with roti, then roti is your final good and for them it is intermediate good. Wheat तो सर कंजम्पशन गुड भी हुआ, और कंजम्पशन गुड को हम लोग फाइनल गुड बोलते हैं। व्हीट अपने आप में फाइनल गुड है ना, it is meant for final consumption, correct है। लेकिन क्वेश्चन आता है इसको खरीद कौन रहा है और किस लिए खरीद रहा है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछेगा बोलो तो बेटा फाइनल गुड क्या है, तो आप क्या बोलेंगे? कंजम्पशन गुड और कैपिटल गुड, ये दोनों क्या है? Final good. लेकिन फिर आप बोलोगे सर अगर मैं वीट को यूज कर लूँ इन my restaurant तो वो क्या बन जाएगा? Intermediate good, which means I am converting final goods into intermediate good. सारे गुड्स ही फाइनल गुड्स होते हैं। ए भाई ऊपर दो ही तो टाइप के गुड्स होते हैं, बोलो ना, कंजम्पशन और कैपिटल। सारे गुड्स ही कौन से गुड्स होते हैं? फाइनल। लेकिन आपके यूज के हिसाब से उसको कभी-कभी क्या बना दिया जाता है? समझ आ गया?
थोड़ा वियर्ड है। हाँ, लेकिन ऐसे देखा जाए ना तो ये टॉपिक्स और ये दो टॉपिक को अलग पढ़ाया जाता है बच्चों को हमेशा। They will teach you these two अलग से, these to अलग से, ताकि आपके इस दोनों में कोई कोरिलेशन ना आए। लेकिन कहने का मतलब पता है क्या है, सारे गुड्स ही फाइनल गुड होते हैं, सारे गुड्स फाइनल गुड्स ही होते हैं। अल्टीमेटली तो उसका एक एंड स्टेज आ जाता है, लेकिन कभी-कभी आप उसको जब यूज कर लेते हो ऐसे कामों में जिसमें वो एक्ट करे एज वर्क इन प्रोग्रेस या फिर as raw material, as intermediate consumption, then we call it intermediate good. Clear है? I will give you one more example. You purchased a phone cover, but you purchased a transparent phone cover. Transparent phone cover जो आता है ना सी थ्रू फोन कवर लिया, प्लास्टिक वाला सिलिकॉन का, पचास रुपया में, उस पर बढ़िया बढ़िया से ग्लिटर फ्लिटर डाल के ये सब करके उस पर एकदम झोल झाल कर दिया, एकदम छमिया कवर बना दिया। एक वेबसाइट बनाया छमिया कवर डॉट कॉम और एडवर्टाइज करना शुरू किया, और ये कवर आप सेल कर रहे हो 299 में और बिक रहा है। आप कालीघाट में गए, पचास रुपया में कवर खरीदे सौ पीस, और अब उसको बना के क्या बेच रहे हो? छमिया कवर। तो बताइए, the customer who is buying the Chhamiya cover, are they buying Kalighat वाला कवर और your cover? Hmm, they are buying your cover, and you used their cover, the Kalighat वाला cover, as raw material which was supposed to be the finished good. तो सर आपने फाइनल गुड को अचानक से क्या बना लिया? फिनिश्ड, इंटरमीडिएट। आपने फिनिश्ड फाइनल गुड जो बोलना है बोलो, उसको आपने क्या बना दिया? इंटरमीडिएट। हाँ तो वही तो मैं बता रहा हूं ना। अच्छा अच्छा अच्छा, मतलब जो कौन को, किसका बात हो रहा है? हम वही तो बोल रहे हैं। हाँ लड़की है ये, हम यार की बोल रहा हूं, तुम अपना सोचना बंद कर दो, ठीक है? गजब हाल है। समझ में आ गया सबको? जो आदमी बिजनेस करता है और उस बिजनेस के लिए जो भी खरीदता है वो उसके लिए क्या बन जाता है? इंटरमीडिएट। अरे भाई मेरे को मैन्युफैक्चर करना है, तुम लोग दोनों नहीं सुन रहे क्या? क्या कर रहे हैं हम? वो क्या बनेगा? इंटरमीडिएट। और अल्टीमेटली जो एंड यूजर होगा उसके लिए क्या बनेगा? Final good. Final good को इंटरमीडिएट बना सकते हैं, इंटरमीडिएट को फाइनल बना सकते हैं। हाँ आंसर दो ना, फिर बोलना ना। फाइनल को इंटरमीडिएट बना सकते हैं, इंटरमीडिएट को फाइनल, किस पे डिपेंड किया ultimately? Use of the person who is purchasing it. Clear है? अगर उसको बिजनेस यूज है, अगर उसको बिजनेस यूज है और वो बिजनेस में यूज हो जाएगा, मतलब as in, as in raw material use करेगा तभी।
हम लोग क्या वो कवर का नाम क्या था? नहीं नहीं, छमिया कवर, छमिया कवर डॉट कॉम, आज ही खरीद लेना। ये हमारा बिजनेस का कवर है, ठीक है, ये हमारा बिजनेस का नेम है, फॉर एग्जांपल ये हमारा बिजनेस है, ठीक है। कैसे होता है बिजनेस सेट? एक रूम चाहिए ना, आपने एक गराज खरीदा, आपने एक दस लाख रुपया का गैरेज खरीदा, आपने बोला ये गैरेज में हम काम करेंगे, डन। फिर आपने फोन कवर खरीदे, डन, जिसको आप फर्दर सेल करोगे मॉडिफाई करके, क्लियर है। उसके बाद आपने ग्लू खरीदा और etcetera etcetera products, glitter, glue, वो paint went, what not to make the covers fancy, ठीक है। इसको भी आप फर्दर क्या करोगे, सेल। गर्मी लग रहा है तो क्या लगाना पड़ेगा, एसी, फैन, ठंडा पानी चाहिए, फ्रिज, फिल्टर चाहिए, ये सारी चीजें आपने लगा दी उस गराज में ताकि घर जैसा फीलिंग आए। और फर्नीचर भी खरीदना पड़ेगा ना, टेबल, बेंच, सब कुछ खरीदा, क्लियर है। अब आप मेरे को एक एक करके बताओगे ये सारा चीज कैपिटल है, कंजम्पशन है, इंटरमीडिएट है कि फाइनल है। और एक चीज चारों में से एक नहीं भैया, दो चीजें साथ में भी हो सकती है। A thing can be consumption and intermediate, a thing can be consumption and final. समझ आ गया? अब मेरे को बताइए, आपने जो गराज खरीदा, consumption good, capital good, intermediate good, final good, consumption है कि कैपिटल है? फिर से एक बार कैपिटल को हम लोग देखते हैं। Use for productive purpose, garage is being used for productive purpose, life span is multiple year, depreciation is charged on the garage, does not get absorbed in production, requires maintenance. कौन सा गुड बन गया? कैपिटल। ठीक है, एक एक करके भाई, ऐसा कोई टेंशन नहीं है। ये क्या आ जाएगा सर? कैपिटल। गराज को इंटरमीडिएट बोलेंगे कि फाइनल बोलेंगे? Is the garage included in the phone cover which you will sell? जब मैं चीनी कॉफी में डाल के बेच रहा हूं तो कस्टमर को फाइनल गुड कॉफी मिल रहा है कि चीनी मिल रहा है? कॉफी मिला, चीनी उसमें डल गया ना, तभी तो वो इंटरमीडिएट गुड बना। गराज डल गया क्या तुम्हारे फोन कवर में?
नहीं, तो ये कौन सा गुड बनेगा? फाइनल। आराम से फोन कवर पे आते हैं। जो आप रॉ मटेरियल खरीद रहे हो, रॉ मटेरियल जिसको आप सेल कर रहे हो, किसमें जाएगा? एक सेकंड, पहला दो वैरायटी क्या था? कैपिटल कंजम्पशन, कंजम्पशन में जाएगा, करेक्ट है, because it is getting consumed in the process. अच्छा फिर बताइए, for this person, obviously for this person who is doing the business, Chhamiya cover dot com का ओनर, उसके लिए मैं बोल रहा हूं, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूं, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बताइए, ये इंटरमीडिएट है कि फाइनल है? इंटरमीडिएट है। जो ग्लू एक्सेट्रा खरीद रहा है ये भी कंजम्पशन गुड है, वेरी गुड, और इंटरमीडिएट है। जो इसने एसी लगाया अपने ऑफिस में, पहले एक एक करके, एसी लगाया, फैन लगाया, फ्रिज लगाया, फिल्टर लगाया, फर्नीचर लगाया, सर ये सारा का सारा कैपिटल गुड है, और because it is not getting consumed in the production process. समझ आ गया? ऐसे आप किसी भी बिजनेस का एग्जांपल लेकर आप इसको फिगर आउट कर सकते हो, and believe me what you think first is the right answer. उसके बाद जो आपका जो छोटा सा दिमाग जो प्यारा सा खिचड़ी बनाता है ना, वो फालतू है। गराज इंटरमीडिएट क्यों लग रहा है आपको, आप मेरे को ये बताइए। चलिए इंटरमीडिएट गुड का डेफिनेशन हम लोग चेक करते हैं। These are goods which are not counted in national income to avoid double counting. It generically refers to the state of goods which require to be processed into final goods. मतलब ये ऐसा स्टेट में है कि इसको हम लोग को फाइनल में कन्वर्ट करना है। ठीक है, पढ़ते पढ़ते क्लियर हो जाएगा, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। हो गया क्लियर थोड़ा? देखो ये गुड्स में कितना टाइम स्पेंड किए हम लोग, सही है। और एक चलेगा केस स्टडी, जब इतना टाइम स्पेंड कर ही लिए तो एक और केस स्टडी ले सकते हैं। ठीक है, इस बार बोलो क्या बेचने का मन है? छमिया कवर हो गया, और बताओ। सीतमा को पकड़ते हैं, सीतमा बेच रही डॉट कॉम, कुछ बेच रही, क्या बेचे बोलो, तुम्हारा बिजनेस है, what will you say? But kidney skeleton बेचेगी, वो भी ओरिजिनल, इलीगल नहीं है, लीगल है, पूरा लीगल है। You can even have a skeleton at your house, it is not a problem. दीदी मेडिकल, मेरे भी मेडिकल फ्रेंड्स के पास एक्चुअल स्केलेटन है। तो आप ऐसा सोचिए that, uh, actual skeleton जो है मार्केट में बिकता है, सही है, not in open black market, from acquired and government sources, you can buy it for your, for not your pleasure but for You can, you can buy it if you are studying medical, right? And you are a medical college student and you have to get it sanctioned from obviously the head of department, but they give you. कोई लाइसेंस नहीं लगता स्केलेटन, बंदूक नहीं है वो, ठीक है, लेकिन हाँ तुमको एक, अ, स्टूडेंट होने का प्रूफ देना पड़ता है, ठीक है। And you will only have it as long as you are a qualified doctor और you are a student, ठीक है, उसके बाद नहीं तो गिव अप। बिल्कुल कुछ बनाएँगे ना केमिकल से, लेकिन जो आदमी वही केमिकल रॉ फॉर्म में बेच रहा है उसके लिए तो वो समझ आ रहा है। चलो आ जाओ, तो अपने लोग स्केलेटन लेते हैं ओरिजिनल, ठीक है, ये बेच रही श्रीतमा बेच रही भूत डॉट कॉम ऐसा कुछ, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। अब बताइए इसका बिजनेस लेते हैं, चलो तो ऑब्वियस सा बात है, इसने एक ग्रेवयार्ड के बाजू में एक गराज खरीदा, ये गराज अब बताओ कौन से गुड में आएगा? अरे पहला वाला कैपिटल की consumption, capital plus final, very good. अच्छा फिर उसने कुछ स्केलेटन्स अक्वायर किए बेचने के लिए, तो ये इसका रॉ मटेरियल बन गया, ये स्केलेटन्स को वो नहीं करेगी, स्केलेटन्स पे कुछ पेंट और ग्लिटर नहीं लगाएगी, ठीक है, ये स्केलेटन को स्केलेटन ही रहने देगी, इसका कुछ फर्दर प्रोसेसिंग नहीं करेगी, मैक्स टू मैक्स क्लीनिंग करवा देगी या उसको एक ग्लास फ्रेम में या कुछ कहीं जगह पे उसको फ्रेमिंग करा देगी। आपको पता है ना वो ढांचा खुद खड़ा नहीं रहता, उसको धागा से स-, हाँ उसको क-, किया जाता है, राइट, तो वो बस उतना ही की और कुछ नहीं की, ठीक है, मतलब वो लाश बेसिकली जो है उसको खड़ा करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी इसका, क्लियर है, उसके लिए धागा लगे, स्टिक लगे, मेटल लगे, वो करेगी। मजा आ रहा है मेरे को तो। अब बताइए स्केलेटन इसके लिए रॉ मटेरियल है, कैपिटल ये कंजम्पशन है, क्या सब बोल रही है, मतलब कॉमन सेंस मेरे को बोल रहा है ये कंजम्पशन है। अब बाकी तुम जो लगा रही हो लगा लो। और उसके बाद कंजम्पशन के साथ साथ ये क्या बनेगा, इंटरमीडिएट। प्रीतमा के लिए क्या है, कमाने का जरिया, जब वो खरीद रही है यही खरीद सोच के खरीद रही है कि बेचेंगे, तो वो क्या बन गया, इंटरमीडिएट। क्लियर है। एसी फैन पंखा सब क्या बनेगा, फाइनल प्लस फाइनल गुड रहेगा, है ना, इंटरमीडिएट थोड़ी रहेगा। जो चीज वो नहीं बेच रहा, बेचने वाले इंसान के लिए फाइनल गुड क्या हुआ, पहला तो यहाँ लिखा है गराज, जो वो नहीं बेच रहा, और ऐसी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जो आप नहीं। अच्छा सोचो एक चीज, हम यहाँ कोचिंग सेंटर खोला, ये सारी चीजें जो तुम्हें आसपास दिख रही है ये सभी तो मेरे लिए, मेरे लिए फाइनल गुड है ना। मैं तुम्हें क्या टीवी बेच रहा हूँ, सर मेरा मार्क्स कमाया हम टीवी लेके जा रहे हैं, नहीं हो सकता ना। मेरा 5 मार्क कट गया हम चार्जर लेके जा रहे हैं, ऐसा थोड़ी हो सकता है। क्लियर हो गया? चलिए।
देख लो क्या सब करना पड़ेगा सुष्मिता, सॉरी श्रीतमा, हमारा बिजनेस था ना ये, क्षमा बेच रही डॉट कॉम, अच्छा लगा हमको। लेकिन Chhamiya cover dot com is a good idea. काला जादू करेगी, ओम का टैटू है, भूत नहीं आएगा, यस। <laughs> चलो गए, चलो कंटिन्यू करते हैं। भाई डरा रही है, चलो स्टार्ट करते हैं। इंटरमीडिएट वर्सेस फाइनल गुड। भाई देखो तो एक बार अपना अपना कॉपी में एक बार रीड करिए जल्दी से, इसमें से भी कोई डाउट बचा कुचा है तो पूछ लो। हम तो गुड को वापस मुड़ के ना देखे, तुम लोग इतना फालतू बना किया ना, आपको तो फर्क ही नहीं पड़ता। अब हम होता तो छोड़ ही देता अब एग्जाम में। चलो बोलो, हाँ कौन सा पॉइंट? कंजम्पशन ऑफ कैपिटल कहाँ consume? Because in the final good which she is selling that is getting exhausted. Kurkure, ठीक है तुम्हारा एग्जांपल लेते हैं, कुरकुरे दुकानदार के लिए, कुरकुरे दुकानदार के लिए इंटरमीडिएट है कि फाइनल है? तो आप, और कैपिटल है कि कंजम्पशन है? तो इसके लिए वो हड्डी का ढांचा भी तो गुड्स है, इसके लिए तो गुड्स है, हमारे लिए कुछ भी हो सकता है जब हम खरीदे, लेकिन उसके लिए तो ये नॉर्मल स्टॉक है। गाड़ी खरीद रहे हैं, गाड़ी का शोरूम वाले के लिए सारी गाड़ियाँ इंटरमीडिएट गुड्स, हमारे लिए क्या गया? आगे बढ़े, आइए स्टॉक्स एंड फ्लोज में आते हैं। गुड से निकल गए हम लोग, वाह हम तो, तो अब आते हैं हम लोग वेरी गुड में, ठीक है, आते हैं हम लोग स्टॉक एंड फ्लो में। अच्छा बताओ, स्टॉक और फ्लो तो भाई ये तो भावनाओं वाली कंसेप्ट है, अभी तक तुम लोग भावनाओं से, ये तो बहुत इजी है, ये आता है बोल के इजी लग रहा है। तो आप बताइए स्टॉक और फ्लो का मतलब क्या होता है? Any variable that we study in economics, it can be either a balance और a static figure. It may it may also be, it may also be a flow, but it has to be measured over a period of time. मैं अब एक छोटा फालतू सा एग्जांपल लूँगा और फिर उसको डायरेक्ट Economics में डाल दूँगा। पानी का टंकी में कितना पानी है, ठीक है, स्टॉक।
पानी का टंकी में कितना पानी है? स्टॉक। और तुमने नल खोल दिया तो पानी निकल रहा है। How will you measure? Flow. कैसे? सर एक सेकंड, पानी का टंकी में कितना पानी है? मैंने अभी इस टाइम पे तुमसे पूछा, how many litres are there in the water tank? Stock, because you are telling me the balance. But once I open the tap and I tell you how much water is flowing out, how will you answer? No, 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 stop saying flow. Tell me how will you answer? अगर मैं अभी नल खोल दूंगा घर पे तो पानी बहेगा नहीं, फिर से स्टॉक पे आ गई। यही तो बात है, यही तो मैं क्लियर कर रहा हूं। अरे तुम सीधा आंसर देना भाई, एक तो एग्जाम्पल दे दे मेरे को। तुम भी श्रीतमा के साथ एकदम जुड़ जाओ और साथ में आग में चलो, सती होगा। <laughs> और बताओ, सब जा रहा है अब तो सब जाएगा, अब रिवीजन है, सब जाएगा भाई। एकदम बड़ा सिंपल चीज हम बताते हैं यहाँ पे, ठीक है। मैं बनाना पड़ेगा तुम लोग के लिए। ये है पानी का टंकी। तुम लोग से ये नहीं हो रहा, तुमको लगता है तुम नेशनल इकोनॉमी संभालोगी? मैं समझ गया, मेरे को समझ में नहीं आया। ओ my God, इसमें मैं एक टैप लगा रहा हूं। I don't know how a tap looks. Tap है एक्चुअली गुड, <laughs> ठीक है, उल्टा च बनाया मोर। <laughs> तो चलिए, तो ये है हमारे पास वाटर टैंक, और इस वाटर टैंक में देखो भाई आराम से सोचना, ठीक है। इस वाटर टैंक में अभी 100 लीटर पानी है। डन। मैंने ये नल खोला, अभी एनिमेट नहीं कर सकता मैं, बस सोच लो। मैंने ये नल, मैंने ये नल अभी अभी खोला। जब मैंने नल खोला तो उसमें यू करके पानी निकल रहा, ठीक है, यू करके पानी, ढेर सारा पानी निकल रहा है, ठीक है। I know it's not to scale, you करके पानी निकल रहा है, ठीक है। इंडिया का नल है, चू भी रहा है। अब ये सोचिए, इसके नीचे एक बाल्टी रखा हुआ है, ठीक है, और ये बाल्टी में पानी गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं कि मेरा क्वेश्चन हिंदी में पहले पूछूंगा, फिर इंग्लिश में पूछूंगा। कितना पानी गिर रहा है, ठीक है, समझ रहे हैं? भाई क्वेश्चन लिखा है मैंने, तुम बदल नहीं सकती। कितना पानी गिर रहा है, ठीक है, एक सेकंड, नहीं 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 नहीं, ठीक है, नहीं तुम लोग हिंदी नहीं, हम, हम इंग्लिश में आ रहे हैं। How much water is falling, question mark. अब बोलो, तुम बोलो, नहीं नहीं मेरे को बता, आ, तुम बोलो तुम। अच्छा ठीक है, हाँ, सब, सब कोई मान-, नहीं, मैथ्स का क्वेश्चन दिए नहीं हम, हम मैथ्स स्टूडेंट ही नहीं, मेरे से होगा ही नहीं ये सब। नहीं मच्छर आ रही है, मर गया, गाड़ी से लगा। मेरा क्वेश्चन, मेरे इतने डेप्थ पे क्वेश्चन ही नहीं, तुम लोग तो अलग ही अलग लेवल में जा रहे हो तुम, एकदम बांटू क्वेश्चन है मेरा। हाउ, रुक रुक, how much water is falling, गिर रहा है, कौन सा टेंस है, पास्ट प्रेजेंट की फ्यूचर? ये प्रेजेंट टेंस है ना। बाल्टी को अगर मेरे को मेजर करना है तो फिर तो मैं पास्ट टेंस में चला जाऊँगा। एग्जैक्टली, बाल्टी रख देंगे, जितना पानी उसमें गिरा तो वो स्टॉक हो गया ना। अगर आप नल बंद कर देंगे और बोलेंगे देखिए sir 20 litres water in the bucket, तो मेरे को पता है इसमें नाइन, इधर में, ए, नाइन, एटी लीटर्स बच रहा है और इधर में 20 लीटर, लेकिन फिर भी तो आप बैलेंस बता रहे हो मेरे को। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है क्या कि बाल्टी में कितना पानी है, मैं क्या पूछ रहा हूँ? हाँ, मैंने बाल्टी का बात ही नहीं किया। तो अपने लोग क्या बोलेंगे, अपने लोग बोलेंगे या तो फिर 1 लीटर पर मिनट फॉल हो रहा है। अरे तुम तब से ठीक ही बोल रहे हो भाई, लेकिन थ्री टू वन बोकामी रेशियो है। तुम बोली इसमें जितना लीटर पानी रहेगा मैथ्स लगा के निकाल लेंगे 20 लीटर, फिर ये तो स्टॉक हो गया, इसको फ्लो में कैसे कन्वर्ट करूँ मैं? बताओ, बता मैथ्स, बता बता। चोर लोग, सब कुछ हो जाता उसको, हम भी तो पागल हैं हम। चलो 20 लीटर पानी आया, लेकिन ये देखना पड़ेगा 20 लीटर पानी जो बहा कितना देरी में बहा ना। तो आपको ऐसा पता चला कि सर 20 मिनट्स में 20 लीटर का मार्क हिट हो गया। तो आप क्या बोलोगे, 1 लीटर पर मिनट का फ्लो है। लेकिन जब मैंने आपसे पूछा था कि टंकी में कितना पानी है, आपने मेरे को बोला था 100 लीटर पर मिनट पानी है। आपने क्या बोला था, ओनली 100 लीटर। लेकिन when you are giving me the answer for the tap, you are telling me litre per minute, litre per hour. You are giving me the time, you are attaching a time dimension which was not there when we were talking about simply the balance. अगर आप मेरे को ये बोल दोगे ना सर हमने नल, नल बंद कर दिया, बाल्टी में 20 लीटर है तो टंकी में 80 लीटर होगा, अभी भी आप कौन सा कंसेप्ट बता रहे हो, स्टॉक, बैलेंस बता रहे हो मेरे को दोनों का। But when the tap is open, what is happening is flow. सोचो इतना बोका एग्जाम्पल समझने में कितना टाइम लग रहा है। हिंदी में कौन, कौन कर रहा है ये, ठीक है। Now I am going to ask you a very simple question, economical question, syllabus से related. If somebody asks you what is the GDP, अच्छा छोड़ो यार, if somebody asks you what is the salary, what is your salary, what are you going to say?
वन टू छिले वो हम आंसर पूछ रहे, तुम सैलरी बताओ अपना। सैलरी बोलो ना, तुम तो मानते कुछ नहीं कमाते, चलो ऐसे ही बोल दो तुम कुछ भी सैलरी। थर्टी फाइव थाउजेंड। मैं ये पूछ ही नहीं रहा हूं, आप करेक्ट बोल रहे हैं और आप गलत बोल रहे हैं, ठीक है, उस हिसाब से वो ठीक बोलिए, फ्लो है। क्वेश्चन आ रहा है, हाँ वेरी गुड, लेकिन तुमने अमाउंट क्या बोला? थर्टी फाइव थाउजेंड, क्या मतलब थर्टी फाइव थाउजेंड क्या पर मंथ? आपने ये क्यों अटैच किया? अगर मैं ये नहीं लिखूं, बोलेगा सुष्मिता का सैलरी है, सुष्मिता का सैलरी कितना है? Thirty five thousand per day, per month, कुछ तो लगाना, पर वीक, कुछ तो पता होना चाहिए। इसमें हम लोग को क्या चाहिए बोलो? टाइम डायमेंशन। और ये है आपका क्या था बोलो बोलो? इनकम। तो इनकम में हमेशा क्या लगाना पड़ेगा? टाइम डायमेंशन। इसीलिए इसको हमेशा क्या बोलेंगे? फ्लो। लेकिन हमारे इकोनॉमी में जितना भी कैपिटल इन्वेस्टमेंट हुआ है, जितने भी रोड्स बने हैं, ब्रिजेस बने हैं, उसका तो हम लोग अभी करंट बैलेंस निकाल सकते हैं, उसका वैल्यू का क्लैरिटी मिल रहा है। तो ये सब क्या बनेगा? अब समझ आ गया। A very simple example would be, how much money do you earn? Flow. How much money do you spend? Flow. क्योंकि आप क्या बोलेंगे, हम खर्चा किए, हम खर्चा कर दिए। तो आदमी बोलेगा कितना खर्चा किया? बोला दस हजार। बोला पूरा जिंदगी में दस ही हजार खर्चा किया। बोलता नहीं भाई, दस हजार पर मंथ खर्चा है, टाइम डायमेंशन लगाना। अच्छा फिर कोई तुमसे पूछा कितना कमाते हो? बोला एक लाख। बोला एक लाख रुपया महीना, अच्छा सैलरी। बोलता नहीं, आज तक जिंदगी भर एक ही लाख कमाए हैं। तो आप टाइम डायमेंशन दे रहे हो कि भैया हम दस साल से कमा रहे, दस साल में हम एक ही लाख कमाए। समझ आ रहा है? लेकिन कोई अगर तुमसे पूछे, बोल तो बेटा बैंक में कितना पैसा है, तो उसमें टाइम डायमेंशन लगाएगा। आई, मेरा bank account balance is one thousand rupees per year. Time dimension is not required. You, I am asking you a question right now, you need to answer to me at this point of time. Stock है तो stock is answered at this point of time, right? And flow is given over a period of time. बोलो समझ में आया? फ्लो होता है over a period of time, stock होता है at a point of time. अब भी कितना पैसा है तेरे पास, that is stock at a point. समझ में आ गया? पिछले महीने में कितना कमाए, over a period of time. समझ आ गया? अब longer duration is chosen, that is flow. Check the difference, एक सेकंड में आ जाएगा। स्टॉक को क्या बोला यहां पे? बैलेंस। फ्लो को क्या बोला यहां पे? रेकरिंग। सिंपल है पहला। सेकंड पॉइंट देखो, stock is static, flow is dynamic, मतलब बार बार चेंज होगा। स्टैटिक का मतलब अभी पूछा अभी यही रहेगा। Next, no element of time, और यहां पे element of time is required, ठीक है। और नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, एग्जांपल्स दिया हुआ है कुछ कुछ, रिजर्व बैलेंस। जैसे अगर कोई पूछेगा आरबीआई से फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का बैलेंस कितना है, तो आरबीआई बोलेगा थर्टी फर्स्ट मार्च को फॉरेन एक्सचेंज का इतना बैलेंस है, दैट इज स्टॉक। क्लियर है? लेकिन कोई पूछेगा इंडिया का जीडीपी बताओ, तो आप बोलोगे India GDP in the last year was इतना। ईयर बोले तो फाइनेंशियल ईयर, ट्वेल्व मंथ्स का आप जीडीपी बता रहे हो।
समझ आ गया, वेरी गुड। तो national income, profit and loss, ये सब, अरे बेस्ट है ये तो। पीएल, ट्रेडिंग पीएल और बैलेंस शीट, तो ट्रेडिंग और पीएल फ्लो और बैलेंस शीट क्लियर हो गया, क्लियर है, इसमें आप कंफ्यूजन नहीं है, पक्का। आगे बढ़ूं, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में आते हैं। पढ़े तो हम लोग सर जिंदगी में फोर सेक्टर तक है, लेकिन हमारे Syllabus में कितना है, सिर्फ टू सेक्टर। लेकिन टू सेक्टर में दो वैरायटी होता है, बोलो कौन कौन सा? हम बोले फर्म टू सेक्टर वाला क्वेश्चन में दो वैरायटी होता है, दो एलिमेंट होता है, नहीं बोले हम। एक होता है विद फाइनेंशियल मार्केट और एक होता है विदाउट। देखा, क्वेश्चन ही नहीं समझते तुम। अरे पूछना क्यों, जाओ कोई रोक के दिखाए तुमको। क्लियर है? चलो, तो यहाँ पर आता है हमारे पास क्लोज्ड इकोनॉमी, क्या लिखा हुआ है, टू सेक्टर। अच्छा एक second, how many sectors are there total? Four. In a normal economy there are four, but fourth sector is foreign sector, which basically means you will start to have relations with another economy. वो बन जाएगा एक ओपन इकोनॉमी। जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करता है उसको कौन सा इकोनॉमी बोलेगा? जिसमें गवर्नमेंट आ जाएगा उसको क्या बोलेगा? ओपन, क्योंकि गवर्नमेंट आएगा तो फॉरेन एक्सचेंज में डील करेगा, सब कुछ आ जाएगा। लेकिन जब तक हमारे पास तीसरा सेक्टर नहीं है, हम लोग उसको क्लोज्ड इकोनॉमी बोलते हैं। गवर्नमेंट हो सकता है, और अगर हुआ भी तो वो गवर्नमेंट कुछ खास रोल प्ले नहीं कर रहा, बिकॉज वो सिर्फ मनी को घुमा रहा है। गवर्नमेंट का रोल क्या हुआ? अगर आरबीआई को हम बोले कि बेटा जितना पैसा है बस उतना ही रहने दो, उसका काम ही खत्म हो जाएगा। समझ में आ रहा है? जो नोट डिस्ट्रॉय और उसको ले खत्म हो जाएगा, वही वही पैसा घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है। ये तो मोनोपोली का गेम खेल रहे हैं, धीरे धीरे नोट कहीं गिर जा रहा है। समझ आ रहा है? तो सर इसको हम लोग बोलेगा क्लोज्ड इकोनॉमी। क्लियर है? क्लोज्ड इकोनॉमी में कितना सेक्टर है? दो। चलो बोलो टोटल कितना सेक्टर्स होता है? फोर। फोर सेक्टर्स का नाम बोलो, household, firm, government, foreign sector. ये होता है। टू सेक्टर में क्या आएगा? हाउस होल्ड और फर्म। लेकिन हाउस होल्ड और फर्म का बीच में एक सेक्टर घुसता है जिसको हम लोग बोलते हैं फाइनेंशियल मार्केट। फाइनेंशियल मार्केट हमारा बिजनेस स्टडीज में एक चैप्टर भी है, तो वो फाइनेंशियल मार्केट का ही बात हो रहा है। मतलब कि बैंक हो सकता है, सिक्योरिटीज और ट्रेजरी बिल, कुछ भी चलेगा। क्लियर है? जो भी फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज है। आ जाओ भाई, क्लोज्ड इकोनॉमी में हमारे पास दो लोग हैं, फर्म है और हाउस होल्ड है, सही है। तो सर सर्कुलर फ्लो का मतलब क्या होता है? सर बहुत लोग ना सर्कुलर फ्लो का डायग्राम एक तो ट्रायंगल में, रेक्टेंगल में बना देता है। तो बेटा जब सर्कुलर लिखा है तो थोड़ा गोलू मोलू बना दो, है कि नहीं है? तो भाई जब सर्कुलर फ्लो लिखे थोड़ा ओवल दिखे ठीक है, थोड़ा सर्कल दिखे ठीक है। बहुत लोग ऐसे करेगा, ऐसे स्मार्ट डायग्राम्स बनाएगा, ऐसे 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 ऐसे। हाँ, स्कूल वाले तो पागल ही होते हैं, ये तो हम चल रहे हैं। लेकिन आपको ये समझना है सर, इस तरीके का डायग्राम्स ना बनाए जहाँ पर आप रेक्टेंगल बना के आ गए। It is still circular, I know that, but still.
ठीक बोली वो, साथ में लिखते, साथ में लिखते मतलब ही नहीं। ओ what you are, नहीं ऐसा कोई रूल नहीं है, ऐसा कोई रूल नहीं है। If you do it it's for you, no rule like. चलो चलो आते हैं अब। तो फर्म, फर्म क्या प्रोवाइड करता है हाउस होल्ड को? गुड्स एंड सर्विसेज। और हाउस होल्ड क्या करता है? गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करता है। लेकिन वो परचेज करने का पैसा कहां से आएगा? उनको काम करना पड़ेगा। तो ये काम भी वो लोग कहां जाके करेंगे? फर्म में। और फर्म में वो लोग फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। बोलो चारों फैक्टर सर्विसेज का नाम land, labour, capital, entrepreneur. Done. और ये चारों का वापस जो हमारे पास वापस आने वाला है, रेंट आएगा, लेबर का वेजेस आएगा, कैपिटल का इंटरेस्ट आएगा और एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट मिलेगा। बोलो क्लियर है? ये पूरा का पूरा डायग्राम क्लियर है? देख लो एक बार, नजर घुमा लो, क्या पता ऐसे इग्नोर कर रहे हो कि आता है हमें तो। वेरी गुड। अच्छा यहां पर देखो मैंने कुछ कुछ नाम दिए हैं, ठीक है, कुछ कुछ नामकरण किया है यहाँ पे। आप यहां पर देखिए, the firm is providing them goods and services. देखो थरोली रिवीजन कर लेते हैं। The firm is providing them goods and services and for that the household is making them payment for goods and services. कोई डाउट है यहाँ पे? और यहां पर देखिए फर्म को हाउस होल्ड क्या प्रोवाइड कर रहा है? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। इसको हम लोग फैक्टर सर्विसेज भी बोल सकते हैं। क्या क्या है? Land, labour, capital, entrepreneur. Entrepreneur का और एक नाम है ऑर्गेनाइजेशन। इन केस आ गया एग्जाम में, don't do लिबिर लिबिर, सर नहीं पढ़ा है, सर नहीं पढ़ा है, फिर मेरा फोटो जला रहे हो। और यहां पर फैक्टर पेमेंट्स मिलेगा बदले में। फैक्टर पेमेंट क्या क्या है? Rent, wages, interest, profit. So अगर मेरे को एकदम फालतू से एकदम शॉर्ट में लिखना पड़े, एकदम शॉर्ट में लिखना पड़े, तो सर्कुलर फ्लो को क्या हम लोग ऐसे डिनोट कर सकते हैं कि भैया ये हाउस होल्ड है, ये फर्म है, यहां पर दो दो लाइन बना लेते हैं फटाफट, बस कंप्लीट। और यहां पर हम लोग क्या बोलेंगे, एक सेकंड, सबसे पहले हम लोग किससे सामान खरीदते हैं? फर्म। तो फर्म हम लोग को क्या प्रोवाइड कर रहा है? गुड्स एंड सर्विसेज। और हम लोग उसको दे रहे हैं payment for goods and services. Arrow देना जरूरी है कि नहीं है? बहुत जरूरी है, ठीक है। बहुत लोग होता है हीरो बनता है, ऐसे बना के आ जाएगा, मैम का क्या, मैम तो देखेगी नहीं, नहीं मैम देखेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अच्छा जब हम लोग को पैसा चाहिए कुछ खरीदने के लिए तो हम लोग तो काम करते हैं और वो काम हम लोग फर्म के लिए करते हैं, करेक्ट है। सर जो आदमी एंटरप्रेन्योर होता है वो कहां काम करेगा? तो भैया he is the fourth factor of production, entrepreneurship. मैं आज अगर अपना इंस्टीट्यूट ओन करता हूं तो मैं तो एंटरप्रेन्योर वाले कैटेगरी में आया ना, तो मेरे को प्रॉफिट्स मिल रहा है ना, तो वो मेरा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है और वो मेरा फैक्टर इनकम है। Similarly household will provide firm with factor of production and यहां पर आएगा फैक्टर पेमेंट। बोलो इजी, एकदम शॉर्ट में हो गया, क्लियर है? ऐसा बना के मत आ जाना, ठीक है, जीरो में से भी जीरो मिल जाएगा, आ जाओ, ये बस एकदम सही है। लेकिन बीच में कभी-कभी क्या घुसेगा, एक सेक्टर जिसको हम लोग बोलते हैं फाइनेंशियल मार्केट। फाइनेंशियल मार्केट में बीच में आ गया और फाइनेंशियल मार्केट भी टू सेक्टर फ्लो को हेल्दी वे में सर्कुलेट करने में हेल्प करता है। तो वो बोलता है हाउस होल्ड को पैसा लेकर डर लग रहा है तो बोलता है आ जाओ आ जाओ आ जाओ मेरे में इन्वेस्ट कर दो।
ठीक है, मेरे में इन्वेस्ट कर दो, सेव कर लो, और इन लोगों को बोलता है आप भी डिपॉजिट कर लो, फर्म्स को भी पैसा सेफ रहेगा। तो ये इनके डिपॉजिट अगर आते हैं, इन पे यूजुअली इंटरेस्ट नहीं आता, लेकिन इन लोग लोन फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। और हाउस होल्ड्स को ये लोग लोन फैसिलिटी भी प्रोवाइड करते हैं और ये सेविंग्स पर कभी-कभी इंटरेस्ट भी प्रोवाइड करते हैं। बोलो पूरा क्लियर है? कोई दिक्कत इसमें? Can I move on? Okay, moving forward. यहां पर देखिए दो नया नया शब्द मिला जो बहुत लोग भूल चुके हैं। पहला लिखा है रियल फ्लो, दूसरा लिखा है nominal flow. What do you mean by real flow? Real flow देखो, हमारा जो पूरा सर्कुलर फ्लो हुआ उसमें कहीं पर पैसा इन्वॉल्व है और कहीं पे एक्टिविटी इन्वॉल्व है, एक्टिविटी इन्वॉल्व है। अगर मैं, अगर मैं यहां पर ये जो मेरा जो डायग्राम है, if I eliminate, if I eliminate, कैसे इसको एलिमिनेट करना तो मुश्किल है, हाँ, अगर मैं ये पेमेंट वाला पॉइंट उड़ा दूं और मैं भी ये पेमेंट वाला पॉइंट उड़ा दूं, तो आप देखो अल्टीमेटली डायग्राम में बच क्या रहा है। और ये फाइनेंशियल मार्केट को भी उड़ा दो तो अल्टीमेटली क्या बच रहा है कि हाउस होल्ड, हाउस होल्ड खरीद रहा है goods and services and ultimately indirectly factors of production provide कर रहा है। Looks like a barter system, looks like a barter system. हम काम करेंगे तुम हमको खाना दे देना। सही, पुराने जमाने में यही तो चलता था। क्लियर हो गया? लीडर को राजा बोलते थे और बाकी लोग यही करता था, राजा के लिए काम करता था, राजा उनके लिए सब प्रोवाइड करता था। इसीलिए कुछ अच्छे राजा होते थे, कुछ खराब राजा होते थे, यही होता था राजा। क्लियर है? ये डन, छोड़ दिया मैंने, थोड़ा आगे बढ़ा। तो real flow is the barter system, real flow is just the goods and services का फ्लो। ठीक है, तो रियल फ्लो में ब्रैकेट में क्या हम लोग नोट्स में लिख सकते हैं? रियल फ्लो में can we write factors of production in exchange for goods and services, चलेगा? करेक्ट है? हमें नहीं लिखना है, मेरा नोट्स लिखा है, तुम्हें लिखना है तो लिखो। और फ्लो ऑफ मनी मतलब factor payment in exchange of payment for goods and services. आप लोग पूरा पूरा लिख लीजिए। दीदी प्लीज राइट, प्रीतमा दीदी राइट। एफपी है वो, पीपी नहीं। पानी का ढक्कन उठाने गया, कुछ और ही मिल गया हमको। कैसा लॉस्ट एंड फाउंड डिपार्टमेंट है भाई, फिर कुछ और मिला हमको। छोड़ो यार, नीचे पूरा बार्टर सिस्टम का दुकान है।
I was really, ये भाई चक्का का आधा पार्ट है, इसीलिए मेरा चेयर डोल रहा है। हाँ तो हम इतना ध्यान नहीं देता ना, ज्यादा ध्यान देगा तो ऐसे मोटा मोटा फील होगा। चलो हो गया, कितना हो गया? टीपी नहीं है ये, factor payment low in exchange of payment for goods and service. हो गया। अच्छा लास्ट में क्या लिखा हुआ है सर? रियल फ्लो और नॉमिनल फ्लो दोनों को ऐड करेंगे तो हम लोग को पूरा पूरा क्या मिल जाएगा? सर्कुलर फ्लो। अच्छा सर, अगर हम लोग सर्कुलर फ्लो में हैं, ठीक है, अगर हम लोग सर्कुलर फ्लो में हैं और हम लोगों का सर्कुलर फ्लो में, अगर हम लोगों का सर्कुलर फ्लो में पैसा घूम रहा है सर, पैसा तो उतना ही रहेगा ना, कभी बढ़ेगा ही नहीं। टू सेक्टर इकोनॉमी में ना इंपोर्ट है ना एक्सपोर्ट है ना कोई बेनिफिट है, तो हम लोग जितना पैसा एक बार इकोनॉमी में छोड़ेंगे सौ रुपया, वो घूमी घूमी करेगा सौ रुपया, कभी तुम्हारे पास कभी मेरे पास, कभी तुम्हारे पास कभी मेरे पास, गेम हो गया ये तो एक। तो how do we increase the money? So there is a concept of injection. And how do we decrease the money in the circular flow? There is a concept of withdrawal. But please note, injections and withdrawals only work in a four sector economy. It does not work in a two sector economy. That is why I would suggest it is not that important in your syllabus. But फिर भी पढ़ना है तो पढ़ेंगे, क्या पता पूछ ले, प्री boards है। तो सर इंजेक्शन का मतलब होता है adding money to the circular flow, और विड्रॉल का मतलब होता है getting money out of the circular flow. बोलो पैसा ऐड कैसे करेंगे? हमारे पास तीन उपाय है। क्या क्या है? I plus G plus X. Check करिए, इंजेक्शन में लिखा हुआ है I plus G plus X. बोलो तो क्या है? आई का फुल फॉर्म क्या है? बोलो बोलो, यहां लिखेंगे हम लोग साइड में। आई का मतलब इन्वेस्टमेंट्स, जी का मतलब गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, और एक्स का मतलब जो हम भूल चुके हैं, तो हम कुछ और एक्स का, सॉरी गाइस, नॉमिनल फ्लो में लिखा हुआ था factor payment in exchange for, in exchange for payment for goods and services. अरे वाह, याद है तुम लोगों को? एसटीएम का फुल फॉर्म बोले तो एस फॉर सेविंग, इन्वेस्टमेंट का उल्टा होता है सेविंग, टी का मतलब हो गया टैक्सेस बाय गवर्नमेंट, और एम का मतलब हो गया इंपोर्ट। एकदम भी नहीं हो गया क्या?
हमारे लिए यूनिट्स पढ़ना है हमें। दस टॉपिक खत्म हुआ, अट्ठाईस टॉपिक है टोटल। बोले इतना तक क्लियर है? तो तुम लोग ऐसे क्यों कर रहे हो? अरे हाँ, I am so sorry, I did not check the time. अच्छा, तो इंजेक्शन का मतलब क्लियर है? इंजेक्शन का मतलब हो गया पैसा डालना। तो वह कैसे हो सकता है? अगर फर्म्स इन्वेस्ट करे इकोनॉमी में, या गवर्नमेंट खर्चा करे इकोनॉमी में, या एक्सपोर्ट्स करो आप, तो फॉरेन करेंसी आएगा। और अगर आपको अपना पैसा विड्रॉ करना है इकोनॉमी से, तो सेविंग्स कर सकता है लोग ताकि पैसा सर्कुलर फ्लो से उठ जाए। टैक्सेस बाय गवर्नमेंट टैक्सेस ज्यादा चार्ज करेगा तो लोगों के हाथ से पैसा चला जाएगा। एंड फाइनली इंपोर्ट। लेकिन गवर्नमेंट फिर उसको अपने पास रखेगा, वो एक्सपेंड नहीं करेगा ना, तो फिर वो सर्कुलर फ्लो से निकाल लेगा पैसा। हाँ, अगर जब इंजेक्शन होगा, लेकिन जब विड्रॉल होगा साथ में थोड़ी इंजेक्शन करेगा। सब्सिडरीज नहीं होता, सब्सिडी होता है। सब्सिडी देता है तो फिर वो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर हुआ। When the government is giving subsidy, that is injection, and when government is taking taxes, that is withdrawal. ठीक है, चलो भाई आज के लिए इतना ही छोड़ देते हैं। टाटा बाय बाय, जय हिंद। मिलेंगे हम लोग कल। कल बीएसटी का बुक भी देना है, बाप स्ट्रेस है, आ रहा है कल। ओ आप लोग को नहीं मिलेगा, इलेवन को मिलेगा। ये नहीं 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 ज्यादा हो रहा है, ये तुम लोग को पूरा नोट्स दिया हुआ है बारह चैप्टर का, मेरा खर्चा नहीं बढ़ाना बेमतलब का।